हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग और में बहुत अच्छी हूँ तो यहां पे देखिए बाब उखा रहा है दूद से मैंने बनाया था दूद थोड़ा सा था ना वो फट गया था तो मैंने चेनी डाल के खीस टाइब का बना दिया बाब उकले बहुत अच्छे से खा रहा है मज़े से उसको अच्छा लग रहा है तो अभी देखिए यहां पे ग्रॉसली का समाना गया है और इसको मैं लिकाल लेती हूं सारा और यह देखिए सिल्वा पेपर है तो मुझे जरुवत पढ़ती रहती ना रोटी में लगाने के लिए तो द्चछाना ना खाना तो रोटी यहां गरम रहती ठीक रहता यह और यह है वेसन के पीकट और यह मने का पगेट है मैं सोच रही हूं साधी से पहले में के पास्ट रखती थी मंडे को बट मैंने साधी के बात छोड़ दिया था बीच मही मगर द्यापन बगेरा बोलते है न वो कुछ नहीं कराया था मैंने तो मैं सोच रहे हैं कि अब रख लिया करूंगी मंडे को फास्ट तो वही सोच रहे हैं इसलिए मैंने मखाने मंगाये थे और थोड़ा सा चाय के साथ बून के खालो न वो ठीक रहता है और हमारे ने सुसराल में नंद भी रखती हैं बट वो थोड़ा अलग तरह से रखती हैं और मैं साधी से पहले अलग तरह से रखती थी तो हमारे जो नंद रखती हैं वो खाना खा लेती हैं साम को जो भी बनता है मतलब साम को फास्ट खोलती हैं तो जो भी बनता है वो खा लेती हैं साम को और हम मैं खारती थी पहले संद्रमक के आलू अगयर बना लेती थी वस वही चाह से खालेती थी तो मैं सोच रही हूँ सोच मिंपड़ गई हूँ कि अपने आंक रूर रखूँ या फिर यहाँ पर जैसे रखते हैं वैसे ही सोच रही हूँ तो देखोंगी और यह देखिए मैंने गुलाब जामून का एक पैकेट मंगाया है काफी टाइम बात मंगाया है मैं सोच रही है बनाऊँगी तो वैसे तो कोई ऐसा अफसर पर सोचते हैं कि कुछ ऐसा घर में कुछ फंक्सन हो तभी बनाएं लेकिन मैं देखती हूँ कब बनाऊंगी और यह किसमिस कर मंगाया है बाबू को दिया करूंगी दो किसमिस और दो बादाम दिया करूंगी तो इसलिए ये बंगालिया है किसमिस तो मैं भी खा सकती हूँ थोड़ी बहुत एक दो सुभा को नास्ते में और फायदा देती है खुन भी बढ़ाती है किसमें तो देखेए काली मिर्च है ये काला नमक और काली मिर्च मैंने पता काली मिर्च नहीं लिखी मैंने खाड़े मसाले लिखे थे और उसमें मैंने लिखा था मतलब दाल चीनी वगएरा सब चाहिए था मुझे बड़ी लेची जो होती है बोवी चाहिए थी वगर उनने केवल ये काली मिर्ची दी है मैंने ख़ड़े मसाले लिखे थे बट उनने के वर काली मेर्ज दी ए और काली मेर्ज तो पिसी हुई भी थी बट पता नहीं उनने सारा मसाले नहीं दी ए ये देखे लाश्ट में चीनी रह गए और बस कटे को बना देती थे और यहां पे देखिए मैं बना रही हूँ लंच में भर्मा तो रही तो यहां पे तो रही को छील के मैंने 20 से कट लगा दिया है और अच्छे से मैंने धुल ली है इसको अब मसाले ले लेती हूँ हल्दी पाउडर नमक सौध के अनुसार लेना है क्योंकि तुरही पिचक के जरासी हो जाएगी बाद में और यहां पे देखिए मैंने धनिया लिया है पिसा वो चार चमच लिया है और पिसी मिर्च आदे चमच ली है और यहां पे मैंने सौप ली ह दरदरा सा हलकी सी मैंने तबे पर भून ली थी उसके बाद मैंने कूटी थी क्योंकि ऐसे कुट नहीं पाती वह थोड़ी सी कस्मी रिमेज डाल ली है और हलका सा पानी डालके इसको मिक्स कर लूँगी और इसमें अगर प्याज लस्तन डालना चाहते तो डाल सकते हैं झाल दरए मैं जो मसाला बचेगे अनगेनं तो मैं उसको मैं घाल लूँगी यह देखे़ना था तकी मैंने रहिता करनी हैं और कडाई मैंने पहला बनाइधा सुभा को निसकी में ने बम पनाई तकिосьती मैं ऑइल डाल बाकि और कुछ नहीं डालूंगी गैस को विल्कुल मीडियम करूंगी ज्यादा हाई पे नहीं पकाऊंगी मीडियम कर दूंगी विल्कुल वो इसको पकने दूंगी तो देखिए पाच नट बाद मैंने इसको चेक करा है मुझे अलट पलट करना है चारो तरफ से कि अच्छे से ये दोनों तरफ से सीख जाए तो देखिए तुरही हमाई बिल्कुल पिचक के कितनी सी हो गई है और बन गई है यहाँ पर मैंने एक टामाटर को कदुकस किया है वो एट कर दिया है और आमचूर पॉर्डर डाला है और जो कस्तूरी मेती थी न थोड़ी सी क्रस्ट करके वो डाल दी है तो हमारी बर्मा तुरही बनके रेडी हो गई थोड़ा सा बस पकाना है उसके बाद गैस आफ कर दूंगी तो यह देखिए बन गई है और बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनी थी आप लोग जरूर टाय कर जिएगा ऐसे तो चलिए काम कर लेती है वाकि मैं कर दो कैसे हैं आप लोग में बहुत अच्छी हो और अभी न तो फैर का टाइम हो रहा है खाना पीने सब बन गया है मेरा बस अभी मेरा थोड़ा काम रह गया है सफाई भी कर ली है मैंने कपड़े दूने मुझे तो हस्बें आयत इतनी बर्दी बगएरा मुने उतारी है त तो बोले दूल के डालते हैं तो बस भी मैं भी दूलने जा रही हूं और उसके बाद मैं नहांगी क्योंकि कपड़े उपड़े सारा काम निप्टा लोना फेर नहां तो फीक लगता है अभी कपड़ों में वैसे हैं भीग जाती हूं मसीन से दूलती तो कोई नहीं लेकिन बर्दी है तो हाट से खुली दूलूंगी तो चलिए वहले मैं धुल लेती हूं फेर मिलती है आपसे तो अभी आ गए हूं मैं कपड़े दूलने के लिए यहां पे देखे यही पे बहार ही दूलूंगी वहार आसानी से दूल जाते हैं और मैंने सरफ में पहले गो दिये त बुरुस से रगड़ूंगी अगर थोड़ी साफ होती तो ऐसी मल लेती और सरफ में मैंने भीगो दिया था पहले इसलिए कि थोड़ा सा फूल जाए तो बस मुझे हलका एक दो बुरुस मारना है और साफ हो जाएगी तो इसमें जो डूरी लगी है ना इनकी बर्दी की तो बुरुस में लगा लेती हूं और अच्छे से दूल लूँगी और उसके बाद में छट पे जल्दी डाल दूंगी दूप में हिलगा के रखूंगी ताकि गिरेना इसको भी थोड़ा से रगड़ लेती हूं क्योंकि दोरी तो जल्दी नहीं धुल पाती टाइम ही लगता है और कैब भी है उनकी कैब भी सब चीज दे गए थे ना क्योंकि कल ये फाइरिंग बगएरा में गए थे तो हाँ पे बड़ी बगएरा पैन के गए थे और ये देखिए फाइरिंग बैग है इनका तो ये भी लगाते नहीं कमर पे सारी गोली बगएरा इसमें रखते हैं तो वो सब थीस में तो अभी गंदा था बोले धुल के रख देना इसको तो बस इनको भी मैं धुल के रख दूंगी और इसलिए मैंने इसको भी गोदिया देखिए इसमें पॉकिटे बनी हुई है इस तरह से तो ये भी अच्छे से मैंने रगाड लिया है और फूल गया था ना जब मैल फूल जाता है ना तो वो अच्छे से साफ हो जाता है दो तीन बुरुस्ती मारने पड़ते हैं फटाफट साफ हो जाता है तो चलिए मैं कर लेती हूँ आप लोग वीडियो को इंजॉय करिए वीडियो को प्लीस फूल देखिएगा हाप मन देखिएगा उसके साफ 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 कर दो कर दो नुब हो जाता है तो जाता है तो ग्मान दो चुब हो जाता है है应ना है कर दो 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 है sos आप अब को फिरी होके और मुझे आप लोग के साथ को शेड करना है कल जो मैंने प्रॉडेक्ट मंगाए थे अपको ज मुझे देखना है तो मेंने कयकर बोड़क्त मंगा है वो तो हमैं एक है कर कि आप लोग फिल जयल देखिए nbeame का ये झेल है इस टियम टो कंपनी का है ये और ये बहुत अच्छा है तो इक इस तरह की पकेकट में आता है इसका एंडे जो हुआ वह स्थिक का है और ने का भी क्योंगी और चान्स गिर भी गया तो कोई फरक नहीं और यह इस तरह से पूरा पैक है मैं आपको खोल के दिखा देती हूं पते और कंपनिया जो होती है जादा तर मिलावट करती है तो कलर का और उसमें डालती है कि खुश्बू आची तो यह वाली जो कंपनी है यहां पर कोई मिलावट नहीं नैचुरल है तो बहुत ही अच्छ और इसको किसी भी टाम यूज कर सकते हैं रात में दिन में क्रीम की जगे हम इसको लगा के इसको दूप में भी लगा के जा सकते हैं यह देखिए लगा के अच्छे से इसको हलके आतों से मसास करनी है हमारे चेहरे पे ग्लो आएगा इससे और जो भी हमारे चेहरे पे डेड स्कीन है वो भी दूर होगी कोई भी पिंपल वगेरा नहीं होगा यह देखिए इसके कोई साइड एफेक्ट नहीं है बहुत ही अच्छा है इसके सारे बेनिफिट है इसमें सब लिखा है और यह कंटिनर है 200 ml का है यह और इसका प्राइज है 347 का है अगर आप एमजोन परपल या फ्लिप कार्ड से मंगबाते हैं तो आपको इसको मतलब ओफर मिलेगा आपको फ्रस्ते में मिल जाएगा और लिंक में डिस्क्रप्शन में दूँगी अगर आपको चाहिए तो आप चेक आउट कर सकते हैं लिंक डिस्क्रप्शन में है तो यह बहुत ही अच्छा है करेख्ट अच्छा लगए हो तो जरूरर एक बाद चेक करें लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रप्शन में और ऑफर भी मिलेगा आपको बहाँ पर तो वीडियो अगर अच्छा लगए हो तो प्रीज वीडियो को लाइक करें और पहली बार चैनल पर आए है तो करना मत भूलिए इन ते नेस्ट वीडियो में तब तक ली बावे टेक क्यार